कॉंग्रिस का अग्ला अध्यक्ष कौन होगा? ये सवाल एक साल बात फिर से पार्टी के सामने है क्योंकि अंच्रिम अध्यक्ष सोनिया गांधी कॉंग्रिस वरकिंग कमटी सुभए 11 बजे होने वाली बैठक में नया पार्टी प्रमुक चुनने के लिए कह सकती है ये बाठक वीडियो कॉंफेंसिंग के जरी होगी रिपोर्टर्स के मताबिक सोनिया गांधी ने पार्टी के नेताओं से नया अध्यक्ष खोजने को कहा वो इस पद पर अलग-अलग समय में अब तक 20 साल तक रह चुकी है हाला कि कॉंग्डिस ने सुनिया के इस्तिफ़े की खबरों का खंडन किया और इधर राहुल गांधी पहले ही पार्टी अध्यक्ष की जिम्मदारी लेने से इंकार कर चुके हैं 2019 के लोग सबच चुनाब में पार्टी की हार के बाद होने इस पद से इस्तिफ़ा दे दिया था अब सुनिया गांधी ने अगस्ट में एक साल के लिए अंत्रे मध्यक्ष पद की जिम्मदारी सम्हाल ली इस साल 10 अगस्ट को उनका कारेकाल पूरा हो गया है पिछली CWUC की बैचक में उनसे पार्टी की बागदोर सम्हालने को कहा गया था तब सुनिया ने कहा था कि उन्हें पार्टी का नेत्रत वह करने में कोई दिल्चस्प भी नहीं है और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए ज्यादा बाक्षीट के लिए हमाल साथ 36 गड़ रायपूर से सुप्रिया पांडे फोन लाइव जोड़ गए है सुप्रिया आपसे जानना चाहेंगे कि 5 पूर विसियम समित 23 नेताओं की ऐसी मांग है कि कॉंग्रेस में वो हालात बन चुके हैं कि कॉंग्रेस में बदलात की जरूरत है इनको लेकर क्या जानकारी और मिल पा रही है कि कौन-कौन इसमें राय दे सकता है खबरें ये भी हैं कि 36 गड़ से मुख्यमंत्री भूपेश बगेल की भी राय एक बंद लिफाफे में दिल्ली तक पहुँचेगी जी बलकुल राय ये 36 गड़ की मुख्यमंत्री की जो राय है वो भी बंद लिफाफे में दिल्ली तक पहुँचने की जो सूचना है वो सामने आही है क्योंकि ये चाहते हैं कि इनका कहना है देश को सुधनक्र बनाने में महत्वपू folder रही है तो इसे तबाते हैं मोहन मरकाम ने अपने पत्रे में कही है और इसी के साथ ही मुख्यमंत्री भुपेश बगेल भी यही चाहते हैं कि रहुल गांदी पार्टी के अध्यक्ष बने क्योंकि आपको बता दो कि रहुल गांदी मुख्यमंत्री भुपेश बगेल के बहत करीबी माने जाते हैं और इसके साथ ही मुख्यमंत्री बुपेश बगेल को प्रदेश का मुख्या बनाने में राहूल गांदी का एक बड़ा हाथ जो है वो माना जा रहा है क्योंकि जो मुख्यमंत्री बुपेश बगेल है वो शुरू से ही निडर्ता के साथ अपनी बात रखते आ रहे हैं और इसी वज़ह से राहूल गंधी के साबने उन्होंने अपनी एक अरक्ष भी बनाई है जिसके वज़ह से राहूल गंधी के बेहात्कारी भी माने जाते हैं। तो इसी वज़ा से जो है मुख्यमंत्री बुपेश बगेल भी यही चाहते हैं कि जो पार्टी के अध्यक्ष हो वो रहूल गांधी हो इसके अलावा छत्रिस गड़ी में जितने भी लोग हैं जितने भी कॉंग्रेसी कार्य करता की बात हो चाहे एनेश वे शात्र संगतनों की जो हो रही है साथ ही पार्टी के तमाम लोग भी यहां पर शत्रिस गरती हैं वो भी यहीं से आते हैं कि गांधी पारिवार से ही अध्यक्ष बनाया जाए क्योंकि गांधी पारिवार का जो बलिदान है वो देश के लिए काफी ज्यादा था इस तरीके से इंद्रा गांधी रजी उगांधी ने जो बलिदान दिया है वो सराहनी है इस तरीके ही जो कहना है वो कॉंग्रेस से कारे करता हूँ और पार्टी के लिताओं का कहना है तो उनके सबी के मांगे हैं कि पार्टी के अध्यक्ष गांधी परिवार से ही होना चाहिए और अगर इसके खिलाव को अगर कुछ एक्षन मतलब इदी पार्टी से अगर कोई नहीं होता है तो इसके खिलाव श।ज़वी रोद भी जो करने की ट्यारी है वो भी की जाएगी चौकि इस तरीके से अगर ये शूरु से ही मांग करते आ रहे हैं कि श।ज़वी परिवार जो अध्यक्ष है वो किया जाए और साथ ही इनकी सबसे पहली मांग रहुल गांधी ये लोग सभा चुनाओ जब 2011 ने हुआ था तो रहुल गांधी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था उसके बाद सोनिया गांधी वो कमान मिली थी और वो भी अंतरिम कमान की जो अंतर अध्यप्रदेश बोपाल से जुड़े हुआ है लाइव अतोल आप से भी यही सवाल करना चाहूँगी को कॉंग्रिस के अंतिम अध्यक्ष के तौर पर सूनिया गांधी का कारिकाल खत्म हुआ है लहाजा पांच पूर्व सीम समित 23 नेताओं की मांग है कि कॉंग्रिस में बदलाब की जरूरत है वो पूर्ट से नीचे तक बहुत सारे बदलाब किये जाने चाहिए लहाज आज कारिकाल समिति की बैठक भी है और इस कारिकाल समिति की बैठक में राए भी मांगी गई है जहां तक जानकारी है कि मध्यप्रदेश से पूर्व सीम रही कमलनात की भी बैठक है लेकि हमें पूरा एक साल पीछे जाना पड़ेगा इस पूरे मसले को समझने के लिए हाला कि जिसने के 2019 में लोक्सवाद चुनाओं हुए हो लोक्सवाद चुनाओं के बाद जब मध्पूरे देश के अंदर कॉंग्रेस की एक बड़ी भार सामने आई उसके लग- в दक अलग राज़ उन्टम चंवर मधदेश के अंदर इंगाने तो कहीना काई के डिनी निततम्पे की तरफ टरफ सी तरफ साहता मिननी चाहिcame लिए रही है कांग्रेस को मधभडान के अंदर घृत्से है जो अब ये मान करने लगे हैं कि कॉंग्रेस के अंदर एक भारी बदलाव की ज़रुवत है क्योंकि जिस तरीके से कॉंग्रेस इसा में पूरे देश में हसीये पे है और ऐसे हमें कॉंग्रेस के लोग ये जान चुके हैं ये समझ चुके हैं कि नरेन मोदी याने पदान मंती नरेन मोदी अमिशा और बीजेपी की रणनितिकार को अगर आपको मात देना है तो कौंग्वे संगठन को उपर से नीचे तक सरजरी करने की जरूरत है याने आपको अभी जो आंतर में अद्दक्ष है पूर्ण कालिन अद्दक्ष की जरूरत है इसे में इलेक्शन कराए जाए कई अलग अलग राय निकल के आई हलगी ये कह सकते हैं कि कई नेताओं का ये मानना है कि इलेक्शन कराए जाए जो भी इलेक्टेट होते हैं याने ग कॉंगरेस को इस समय प्रदेश के अंदर लीड कर रहे है यह एक नाम है कमलनाथ और दूसरा नाम है दिग्वजे सिंग कमलनाथ पूरो सही माना जाता रहा है इंदरा गांधी उनको अपना तीसरा बेटे के रूप में मानती रही है अगर दिग्वे सिंग की बात कहें तो दिग्वे सिंग का कारेकाल भी दस साल का मुख्यबंती बतोर रहा है कही ने कहीं गांधी और नेरु परिवार का काफी खास में से एक बना जाता रहा है अगर हम चमलाथ की बात कहें तो कमलाथ ने भी सोचल मीडिया पर सामने आया और समय उनने कहा है कि सूनिय गांधी इस पूरे पाटी को समय समाल सकती क्वापाइडी का बिखराव है लेकिं कॉंग्रेस के अगर समालना है तो सुनिया गांधी ही इसको समाल सकती है अलाकि अगर आप पूरु मुख्पांची दिगवेश सिंक की बात करें तो दिगवेश सिंक के वे ट्वीट किया ट्वीट के माद्धम से उनने साफ करा है कि या अगर इस्तिफा देती है तो दूसरे नंबर पे राहूल गांधी का नाथ दिगविजे सिंग ले रहे हैं हाला कि अगर हम देखें कि दिगविजे सिंग और कमलनाथ एक स्वर में है कि गांधी परिवार से ही किसी को अट्यक्ष बनाया जाए लेकिन बुश्राज इस तरीक एलेक्षन की मांग करी है उसमें कपील सिब्बल हुए गुलाम नभी आजाद हुए विवेक तंखा हुए इसे थमाम कॉंग्रेस के दिगजनेता है जुन्होंने चिट्थी लिए एलेक्षन की मांग करी है और उनका ये साथ तोर पर कहना है कि election अप होना ही चाहिए क्योंकि जिस तरीके से आगामी समय में बिहार में चुराओं है या अगर हम पूर्बती स्थिती देखे मद्वदेश में जो एक बड़ा सियासी घटना करम हुआ राजस्तान में एक बड़ा सियासी घटना करम हुआ पाइलेट को समझाने के लिए खुद प्रियंका गांधी राओ गांधी को सामने आना पड़ा जिस तरीके से तरकार गिरने और गिरने के इस तरह बड़ा है गोर तलब बात है दर्शानी के कोशिच किये कि नेत्रत करने में उनकी कोई दिल्चस्प भी आगे नहीं है वही राहूल गांधी इसके पहले ये कह चुके हैं कि वो फिर से इस पड़ को स्विकार नहीं करना चाहते है ऐसे में बड़ा सवाल यूटता है कि आखर पाती किस पर भरोसा जताएगी क्योंकि ये पड़ अपने आप में बहुत ही माईने रखता है देकि बुश्रा जिस तरह के से हम सोनिय गांधी की बात करें क्योंकि बीदर जिर हम जब देख रहे हैं लगाता सोनिय गांधी की तबियत में असाज देती है संगठन की तरफ देखने को मिला की कम रूची इस समय जा रही है तो कहीं ने कहीं सोनिय गांधी भी इस दीश को भाप चुकी है कि अब नए अध्यक्ष की जरूरत है हाला कि राहूर कानी दिश्टारी के तरफ जित पकड़े बैटें तो कहीं न कहीं कॉंग्रेश के लिए मुसीबत का सवब है क्योंकि हमने बुष्रा अगर हम कॉंग्रेश का इतियास देखते हैं तो गांधियों नेरू परिवार के माध्यन से ही उनके जो दूसरे नेता हैं वो एक छट के नीचे आ सकते हैं हाला कि अगर इसके अलग से अगर कोई भी नेता अध्यक्ष के तोर पर जाता है अध्यक्ष बनता है तो कहीने कहीं पार्टी के अंदर जो इस समय काफी नाजुद दोर से गुजर रही है उसमें बिखराओ के इस्टिती बन सकती है क्योंकि कई दिगज नेता हैं इस समय जो अध्यश के लिए कावील भी है दावेदार भी है और ये कह सकते हैं कि वो कमान भी सामाल सकते है जिसके अंदर जो है अशोग गहलोत के अगर हम बात करें काफी अनुभवी नेता रहें कमलात की बात करें काफी अनुभवी नेता रहें कि पहेंच हसर हुआ यहां पर नजर आ रहा है यानि कि आपचारिक एलाम के बाद ही इस सितिया इस पश्ट होती नजर आएंगी। नजर आएंगी और रहुल गांदी के बेहत करिदी में माने जाते हैं। रहुल गांदी जो है वो 36 गड़ में काफी ज्यादा है वो सम्मानी माने जाते हैं। उनका सम्मान यहां पर 36 गड़ में ज्यादा है और इसी तरीके से यहां पर जो मांग है वो हो रही है कि कोई और बड़े नेता की बात करें। तो बड़ा नेता जो है वो बड़ा चेहरा वो यहां पर नहीं देखना जाते पाटी के अध्यक्ष के रूप में। सिर्फ और सिर्फ गांभी परिवार की मांग है वो कर रहे हैं यहां पर सभी जो नेता और कारे करता है।